दोस्तों अगर आपसे कहा जाए कि आपको सर्फ एक छोटे रूम में खाना नाना सोना और अपने जीवन के सारे कारे करने तो क्या आप ऐसे रह लोगे नहीं ना मुझे तो नहीं लबता लेकिन आपको जानकर हरानी होगी कि सर्फ एक रूम में जतने घर में पूरे परिवार के सदसे के लोग अपने जीवन को काट रहे हैं जा दोस्तों हम बात कर रहे हैं सपनों के शहर मुंबई के बीच बसने वाले सबसे बड़े एरिया धरावी के बारे में जहां सर्थ 2 किलोमेटर की एरिया में 15 लाग से भी जादा लोग निवास करते हैं इसे एशिया का सबस से बड़ा स्लम माना जाता है इसमें 55,000 परिवार और करीब 12,000 कमर्शिल कॉम्प्लेक्स हैं तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में धरावी का पूरा इतियास बताएंगे साधी धरावी में रहने वाले लोगों के लाइफ स्टाइल के बारे में भी बताएंगे सो र अंग्रेजों के काल में वसी ये बस्ती आज एश्या की सबसे बड़ी और दुनिया के तीसरी सबसे बड़ी वस्ती है धरावी स्लम को चोटा इंडिया भी बोलते हैं ये बस्ती मुंबई के उंची-उंची इमारतों के बीच बसी हुई है अगर आप मुंबई में कम अंग्रेजों ने मजदूरों को किफायती ठिकाना देनी के मुकसद से बसाया था लेकिन काम करने के मुकसद से यहां धीरे-धीरे लोग आकर बसने लगे और यहां जुपडियां बंदी गई सबसे बड़ी बात तो यह है कि धरावी की जमीन सरकारी है लोगों ने अपने पैसे खर्च करके जुग्गी और बस्ती बनाई है यहां पर लाखो दिहारी मजदूर और चोटे कारोबारी रहते हैं जगा पर शुक्षा कास्तर और साफसफाई किस्तित बेहुदे खराब है बता दें कि पांच सो पचास एकड़ में फैली धरावी की जुग्गी बस्तियों के सुन क्या तो नहीं है कि दूर से देखने पर जमीन नजोरी नहीं आती इस बस्ति में सो वक्षट की जुग्गी में खरीब आट से दस लोग एक साथ रहते हैं कुछ जुग्गियों में घर और कार खाने भी हैं सबसे हरान करने वाली बात यह है कि यहां पर 80% लोग पाप्लिक टॉलिट कास्तिमाल करते हैं धरावी के जुग्गी बस्ति में दिहारी मजदूर के अलावा अपना खुद का कारुबार करने वाले लोग भी रहते हैं इस बस्ति के दोनों तरफ र धरावी पर भी पड़ा था यहां पर लगबग 20% लोग चम्ड़े से जुड़े कारे करते हैं धरावी अपने चम्ड़े से जुड़े काम के लिए विश्य इस रूप से प्रसद्ध है धरावी में आपको चमड़ा बाजार से सुस्थते और एकुत्तम क्वालिटी की वस्त लाकों के खरीब हैं आपको बताई होगा कि सुविधाओं का नजबीक होना लोगों के लिए जदा माने रखता है और कमाय के वर्ग के लोगों को काफी दूर जाना भी महा पड़ता है और समय भी बरबाद हो जाता है और इन्हें शहर के केंदर में बसे धरावी में सब कु कोई सटी का नुमान तो नहीं है लेकिन एक सर्वे के मदाब एक शहर में कामखाज करने वाले भारतियों में 43 प्रतीशत सेल्फ एम्प्लॉइड से बतादी कि अमारिका के किसी मेट्रोपॉलिटन लाके में भी 11 प्रतीशत से ज्यादा सेल्फ एम्प्लॉइड लोग नहीं है इसका मुख्य कारण है कि यहाँ पर आप स्वतंतर होकर काम कर सकते हैं और यहाँ पर कोई नियम लागून नहीं होता है गाउं के अपेक्शा धरावी ज़्यादा समृद्ध है बता जाता है कि धरावी की अर्थवेष्टा 600 मिलियन डॉलर से 1.6 बिलियन डॉलर या उससे जादा है यहाँ कोई चोटी चोटी बड़ी इंडिस्ट्रीज भी हैं बेयादी घनी जन संक्या वाले धरावी में भारत का दिकतर हिस्सों के मकाबले जादा व्यापार होता है इस जगह पर इस्तिमाल होचे के प्लास्टिक और सुरूई को रिसाइकल किया जाता है और गं मलाकर धरावी की अबादी के सबी प्रकार धर्मों के लोगों और राज्यों के लोगों से भरी है आपको जुगी के बीतर मंदर मजड़िद और चार्ज भी मिल जाएंगे पहले धरावी में कोई भी श्रक्षा और स्वास्ट ते जोड़ी सोविदा नहीं थी लेकिन अब स साल तीन हफते का कला 300 आयो जित किया जाता है तो दोस्तों क्या आप ऐसे जगों पर अपना पूरा जीवन बिताना पसंद करेंगे हमें कॉमेंट में जरूर बताइएगा साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजेगा फिर मिलतों एक और नई वीडियो के जात तब तक अपना खयाल रुकिए बाई बाई